नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप कौशिक और आप देख रहे हैं India News 16। अभी mahendergarh के गांव पालड़ी पनिहारा में हम खड़े हैं और यहां पे बातचीत करेंगे चुनावों को लेके। पार्षद का चुनाव होना है जिसमें काफ़ी गांव इंक्लूड होते हैं। एक पार्षद के चुनाव में 15 से 22-23 गांवों को इंक्लूड किया गया है mahendergarh ज़िले के, और वार्ड नंबर 3 में आता है पालड़ी गांव। और यहाँ बुजुर्ग लोग बैठे हैं, इनसे बात करेंगे भाई चुनाव का क्या कुछ माहौल चला हुआ है, कितने लोग खड़े हैं, कैसा माहौल रहता है चुनाव को लेके। बने रहे India News 16 के साथ। तो गांव के लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, बुजुर्ग लोग बैठे हैं जिन्हें सब कुछ पता है कि भाई आज से काफ़ी समय पहले जब चुनाव होते थे तब से लेके अब तक के चुनावों का पता है। तो बात करते हैं। बाबा राम राम।
राम राम।
नाम बताओ।
सुरेश।
अपना गांव यही है?
पाली। हाँ जी।
पाली गांव है। तो बाबा ये बताएं, जिस प्रकार से election हो रहा है, 2 साल तो लेट हो गया और अब करवा रही है सरकार, काफ़ी लोग खड़े हैं, शुरुआत में खड़े हुए थे, कुछ बैठ गए, अब फिर से खड़े हो गए, तो क्या माहौल गाँव में चल रहा है?
हम्म हम्म। विष्णु को चल रहा है एक तरफा मोहर मारो को पाली।
पाली गांव से है विष्णु, तो किस प्रकार से उन्होंने आप उन पाली गांव से कोई और भी है, अकेला है, तो पूरा गांव साथ है जी,
पाली का हाँ जी। बिल कोई नहीं से एकलो है, पूरा गांव की पंच, पंचायत हुई है, जो वार्ड है वह मोहर मारेगा, चार वार्ड हैं पांच हैं, एक एक न्यू मारेगा, बिल्कुल तरीका से।
मतलब तरीके से काम होगा। तो ये तो कह रहे हैं पाली गांव एक तरफा वि-, vishnu paali को इन्होंने समर्थन दिया है पंचायत करके, और कहा है कि भाई गांव से एक कैंडिडेट है उसी को जिताएं। और भी व्यक्ति हैं, बात करेंगे। बाबा राम राम।
राम राम भाई राम राम।
अपना कौन सा गांव बाबा?
गांव पालड़ी पनियारा।
पालड़ी।
हाँ
बाबा ये गांव पालड़ी है और हम यहीं आए थे पालड़ी में ही।
हाँ।
क्या कुछ माहौल चल रहा है, election आने वाला है,
election माहौल सब बढ़िया चल रहे है। कई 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 पार्षद में दो तो पालड़ी के खड़े हैं।
कितने कितने कैंडिडेट खड़े हैं पार्षद में? अपने गांव के 2 खड़े हैं,
तीन बता ना दो क्यों और चौथो तेरो बाप खड़े हो तीन बता।
हाँ तीन ही दो फिलहाल है।
कितने कितने हो गए? 2 खड़े हैं अभी, और, और हो सकते हैं क्या पता।
हाँ हो सकते हैं
तो क्या लगता है 2 खड़े हुए हैं और भी हो सकते हैं? गांव में एकता कम है क्या? पंचायत वगैरह नहीं हुई कि एक आदमी खड़ा होता?
भाई, मतलब हिसाब किताब देख देख के काम करनी है।
अच्छा अच्छा, तो
हाँ।
अरे भाई एक एक ल-, अरे भाई एक ना एक लठ मारे रोज आना तू मारियो ठड़ा हट जाओ, इन्होंने तो अपना काम खराब करना समझ।
जी बाबा, मतलब काम खराब करना ज्यादा हो गया तो जी
हाँ ए, तीन खड़े हैं वो जीतन को काम हो सके। हाँ एक हो तो भाई ठाकर जीते को।
कौन जीत सके बाबा? ठाकर जीते वो,
हाँ कि बेनो भाई पाली को जीते, जीते को ठाकर कि मैं तो मोहर लगा नहीं रहा कि पर जीते को ठाकर को।
कोई बात ना, कोई सो जीत जाए, ठाकर जीता वो। मतलब नाम बताओ अपना।
नाम तो भाई पाली कोई क्लास है तो पाली वालो मेरो काम तो पालड़ी है पनियारा के।
नहीं अपना नाम,
नाम नाम
नाम आपका।
अरे राम कार लिख ले राम कार।
अरे वाह, या, या आपने बनानी आओ सके
अरे ये बाबा हीरा मन की मन के बनाओ बनी बनाई दी मन तो तड़ तड़के चाली मेरे साथ तने कहा उतनी दिवाजी नचवा भी दूंगा।
बनी दी। वाह वाह जी वाह, मतलब बाबा बाबा ने टोपी पराओगो।
पाग
राम राम जी,
टोपी तो मैंने भरा
राम राम जी भाई।
अपना कौन सा गांव है?
पाली है जी।
पाली गांव है।
हाँ जी, बिल्कुल एक नंबर पर है।
तो क्या कुछ चल रहा है पाली में? ये कह रहे हैं कि पाली में पंचायत हुई थी और एक साथी को पूरा समर्थन दे दिया।
उसमें पाँच हजार वोट है पाली में, वो सारा विष्णु के हैं भाई, बिल्कुल टोटली ऑलरेडी, जितना कि एक पर्ची बाहर नहीं जा।
अच्छा जी, सारा भाई के मंत्र मारो गांव के?
मैंने जी कोई मंत्र नहीं मारा।
वो मंदिर भाई मैं बताऊं क्या मंत्र
बाबा बताऊंगा पहले
हाँ
मारे है।
पहले।
बाबा बताओ, है ना, छोड़ दो, बता दो बस।
हेलो, ऐसा है ये हमारा ताऊ का पोता है, एक नंबर का इंसान है और पूरी वोटिंग है, इकट्ठी है।
अच्छा अच्छा जी,
और नाम मेरा राजेंद्र है, गांव पालड़ी है।
पारस है कति, वाह,
हाँ बिल्कुल तैयार है, आशीर्वाद है हमारे लिए।
दर्दी हो हाथ सिर पे। तो भाई बाबा ने कर दियो पार। और भी काफी बा-, साथी बैठे हैं, लेकिन दो चार बातें विष्णु भाई से करेंगे क्योंकि समय इनके पास कम है, गांव-गांव लोगों से मिलना है। भाई क्या कुछ गांव में कैसे माहौल बनाया आपने और गांव को भी मिसाल मिले, वे भी सोचें कि भाई सर पंचायत करके हम एक कैंडिडेट, मतलब एकता बने, आपने कैसे बनाई है?
सबसे पहले तो मैं आपका चैनल का स्वागत करता हूं।
धन्यवाद जी।
मैं, मैंने माहौल नहीं बनाया, ये सब गौ माता की बुजुर्गों का आशीर्वाद से माहौल बना है और माता बहनों के आशीर्वाद से बना है। क्योंकि मैं आज से नहीं 24-25 साल से जो कार्य कर रहा हूँ उस कार्य को देख के मेरे बुजुर्गों ने, मेरे युवा साथियों ने, माताओं ने, बहनों ने मेरे को ये आशीर्वाद दिया है। पूरे गांव ने आशीर्वाद दिया है, पूरे गुहान ने आशीर्वाद दिया है। आप mahendergarh ज़िले के अपने विधानसभा में 104 गांव है, एक सौ आठ, एक सौ आठ गांव में कोई ऐसा गांव नहीं होगा, कोई एक दो गांव होगा जिस गांव में मेरे को नहीं जानते होंगे।
जी बिल्कुल
क्योंकि मैं वो कार्य करता हूं जो कि सामाजिक कार्य होता है, चाहे उसमें गौ सेवा, गौ की, की सेवा करनी हो, चाहे उसमें बहन बेटियों के साथ कोई अत्याचार करे या कुछ घटना घट जाए। जैसे आपने कुछ दिन पहले, एक साल पहले देखा होगा, तब भी आप गए थे, दोंगड़ा हीर की एक बेटी थी सपना, उसका, उसको नोएडा गुरुकुल में उसको मार दिया गया था।
बिल्कुल, बड़ी मेहनत की थी आप लोगों ने।
तो उसका हमने प्रयास किया सीबीआई जांच के लिए, और वो सीबीआई जांच अब स्टार्ट की है, वो आप लोगों ने पता है। तो वो किसका संघर्ष हुआ, हम लोगों का आपसे सबका सहयोग हुआ, तो उसमें समाज का सहयोग हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, समाज का सहयोग।
तो उसमें मैंने बढ़ चढ़ कर भाग लिया, तो इसलिए बुजुर्गों के, माताओं के, युवा साथियों का सभी का आशीर्वाद रहा और पूरे गांव की पंचायत रही। तो मैं उसमें बाबा जरमदास जी के आशीर्वाद से, माता चिल्ला देवी के आशीर्वाद से, बाबा रूपादास जी के आशीर्वाद से, बाबा लाल के आशीर्वाद से, बाबा सिद्ध के आशीर्वाद से, बाबा साध के आशीर्वाद से, जो क्योंकि ये संतों की नगरी है और संतों के मैं सेवा करने में कभी पीछे नहीं हटता। बाबा हीरामल जी अपने सभी की मैं इस चीज़ में मैं मेरे पर आशीर्वाद है इस चीज़ का। तो पूरे ग्रामवासी, समस्त क्षेत्रवासी मेरे को आशीर्वाद दिया है, तभी मैं चला हूँ। आज तीसरा दिन है मेरा डोर टू डोर, मेरे साथ काफिला जुड़ता जा रहा है, क्योंकि मेरे गांव से हर रोज़ सौ सौ बंदे, डेढ़ डेढ़ सौ बंदे बदल बदल के आते हैं। मेरे सारे परिवार के जितने मेरे गांव के सरपंच उठे हैं सभी का मेरे साथ समर्थन है, क्योंकि पंचायत करके उन्होंने मेरे आशीर्वाद देके मेरे को कहा कि बेटे तुम आप आगे बढ़ो और आप चुनाव लड़ो, आप हम तुम्हारे साथ हैं।
कहीं ना कहीं मिसाल एक कायम की है पाली गांव ने, सारे सरपंच एक जगह बैठा के पंचायत हुई और फिर पार्षद के लिए भाई साहब का नाम आगे आया। बहुत बड़ी बात है। आप सोच समझ के वोट करें, किस प्रकार के व्यक्ति को वोट करना है आप जानते हैं जी।
और मैं तो यही कहूँ कि आप लोगों से जितने भी मेरे इस इंटरव्यू को सुन रहे हैं सभी से निवेदन एक ही है कि आप अब तक वार्ड में जितने भी आपने पार्षद बनाए हैं, अगर आपने मेरे को मौका दिया तो आपको एमएलए से भी ज़्यादा काम करवा के दिखाऊंगा मैं यहाँ पे।
जी, सबसे बड़ी बात काम की।
ये मेरा वादा है।
बिल्कुल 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 काम करके दिखाएंगे। एमएलए जितना सभी लोग तालियां बजा रहे हैं और गांवों के लोग भी बैठे हैं, उनसे बातचीत करेंगे। नमस्कार जी, भाई साहब क्या नाम है जी?
प्रदीप नाम है जी मेरा।
किस प्रकार से माहौल चल रहा है गांव का?
मेरा गांव पाली है जी। माहौल तो आप देख ही चुके हैं जी, बताने की ज़रूरत ही नहीं है।
पाली में पंचायत होके एक व्यक्ति को सपोर्ट करना कहीं ना कहीं एक बड़ी बात।
पाली में ऐसा था जी, विष्णु अपने आप पार्षद खड़ा नहीं हुआ, पूरे गांव ने इसको फोर्स किया था कि आप पिछले पाँच दस सालों से ये अपना समाज सेवा कर रहा था भाई, अच्छा काम किया, तो गांव ने इसको इसकी मेहनत को देखते हुए इसको आगे किया है कि आप भाई और आगे प्लेटफार्म आपको मिले सेवा करने का, तो ऐसे आदमी को आगे आना भी चाहिए और ये समाज की भलाई के लिए ही है। सबसे अच्छी बात है कि ये राजनीति से जुड़ा हुआ है तो इसको एक प्लेटफार्म चाहिए था, वो प्लेटफार्म गांव ने देने का काम किया है। और भाई हम तो इससे यही कहेंगे कि आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, पूरा गांव और पूरा इलाका इसके साथ है। बारह गांव पड़ते हैं, आप कुरावटा से लाग जाओ, कुरावटा, पालड़ी, धौली, झांकड़ी, बगडाना, जाट, बुरजट, खुडाना तक है। तो कुछ लोगों को भ्रम है कि हम कहीं जाने नहीं देंगे, तो अब की बार इलाके की एक ये टीस भी है कि भाई हम उस भ्रम को भी तोड़ेंगे, तो कोशिश करेंगे, बाबा का आशीर्वाद रहा तो पाली में अब की बार पार्षदी लाने की कोशिश करेंगे। और ये पार्षद नहीं, आप लोगों का सेवक होगा, जैसा इसको काम उठाया जाएगा भाई हमेशा तत्पर रहेगा, चाहे किसी भी प्रकार का काम हो। बाकी आने वाले वोटिंग नज़दीक है तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई पूरा ही वो है, लेकिन भाई के समर्थन में गांव टू डोर टू डोर जुड़ते जा रहे हैं लोग और अच्छा आशीर्वाद मिल रहा है जहाँ भी जा रहे हैं।
वाह जी वाह। बाबा नाम बताएं।
हाँ जी, मेरा नाम ओम प्रकाश है, मैं बगडाना से बिलोंग करता हूँ, जांगड़ा जाति संपर्क है।
तो बगडाना गांव से आप समर्थन में आए हैं, वोट मांगने आए हैं?
तो हाँ, समर्थन में आया हूँ, वोट मांगने आया हूँ। तो बगडाना गांव का साठ परसेंट का समर्थन है, साठ परसेंट समर्थन है।
साठ परसेंट। तो किस प्रकार से और भी गांव में आप गए हैं, आज पालड़ी में आए हैं,
बाकी हाँ, बहुत अच्छा माहौल है, जहाँ भी हम गए हैं बहुत अच्छा माहौल बना है और सब ने मतलब इस इसके विष्णु के सिर के ऊपर हाथ दिया है, आशीर्वाद दिया।
अपने गांव से तो कोई खड़ा नहीं है, अपना गांव तो पूरा विष्णुपाली।
नहीं, हमारे गांव से कोई नहीं खड़ा है, vishnu paali।
वाह जी वाह।
हाँ।
जी बाबू जी,
नाम संजय है, गांव पाली है।
पाली है।
हाँ जी, हाँ
तो पाली अब की बार तो फिर पाली में पाली पाली बाबा का नया मंदिर और नया पार्षद अपना।
जी। हाँ, अब की बार बिल्कुल पार है पाली से भी और बिल्कुल बिल्कुल जी।
दोनों चीज़ नहीं हुई।
वाह भाई वाह, बता रहे हैं कि भाई आपको पता है कि भव्य मंदिर बनने जा रहा है गांव पाली में बाबा जयराम दास का, और दूसरी तरफ आशीर्वाद है विष्णु भाई बता रहे हैं कि बाबा जयराम दास का सिद्ध पुरुष जो थे, और गांव-गांव घूम के दूसरे गांव के लोग आए हैं किसी दूसरे गांव के व्यक्ति के लिए वोट मांगने के लिए, मतलब पाली के विष्णु के लिए बगडाना से यहाँ पे आए हैं कि भाई वोट दो vishnu paali को। एक बहुत बड़ी बात है। क्या मानते हैं भाई की बातों से, गांव वालों की बातों से, कमेंट करके बता सकते हैं। लगातार खबरों के लिए बने रहें India News 16 के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।